अस्सलामुअलैकुम। आज मैं बन लेके आई हूँ हम सबकी फेवरेट रेसिपी chocolate. जी हाँ, बच्चों बड़ों सभी को पसंद आने वाली chocolate की रेसिपी। इस रेसिपी की बहुत सारी ख़ास बातें ये है कि सबसे पहले हम इसको बनाने वाले हैं बिना कुक किए हुए। अब बिना कुक किए हुए इसको chocolate कैसे बनाएंगे, ये बनेगा मिक्सर में। जी हाँ, बिल्कुल आपने सही सुना है। दूसरी चीज़ क्या है कि हम इसमें जो भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ करने वाले हैं वो आपको घर पे इजीली मिल जाएंगे, यानी कि मार्केट से आपको कोई एक्सपेंसिव चीज़ ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। और तीसरी चीज़ क्या है कि ये बिल्कुल थर्टी मिनट में बनके रेडी हो जाएगी। तो चलिए इसको बनाना शुरू करें। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बनाऊंगी white chocolate. इसके लिए यहाँ पे आप मेजर करने के लिए एक टीस्पून फ़िक्स कर लें, कोई भी आप टीस्पून अपने घर का फ़िक्स कर सकते हैं। अब इसके बाद एक जार लेंगे। जार में यहाँ पे अब हम सारी इंग्रेडिएंट्स एक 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 करके डालते जाएंगे। तो सबसे पहले हम डालेंगे इसमें sugar. Sugar जाएगा दो चम्मच। Sugar को ले, नॉर्मल sugar होती है उसको थोड़ा सा ग्राइंड कर लें। पाउडर फॉर्म में आने के बाद यहाँ पे दो चम्मच sugar ऐड करें। नेक्स्ट क्या करेंगे, इसमें एवरीडे नेस्ले का जो होता है milk powder, वो milk powder यहाँ पे मैंने यूज़ करने वाली हूँ। आप कोई भी ब्रांड का milk powder यूज़ कर सकते हैं। तो ये जाएगा चार टीस्पून। ये भी आपको किराना शॉप में इजीली मिल जाएगा। तो milk powder यानी फर्स्ट हम milk chocolate बनाने वाले हैं, तो इसलिए milk powder की क्वांटिटी ज़्यादा रखने वाले हैं, यानी कि चार 2tsp milk powder यहाँ पे जाएगा। थर्ड इंग्रेडिएंट जो हमारे घर पे अवेलेबल इजीली मिल जाता है, ये है पैराशूट का coconut oil. ये हंड्रेड परसेंट प्योर ऑयल है, आप इसको खा सकते हैं, एडिबल है ये। तो आप क्या है यहाँ पे ये coconut oil chocolate बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसमें क्या है, आपको एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा कि ये ऑयल जो है आपको मेल्टेड लेना है। हाँ, पूरा पूरा पिघला हुआ जो है ऑयल यहाँ पे यूज़ करना है। तो मैंने यहाँ पे ऑयल शुरुआत में क्या किया था, मैंने छः टीस्पून उसी चम्मच से छः चम्मच डाला है और इसके बाद मैं इसको ग्राइंड करने वाली हूँ। ग्राइंड करने के बाद अगर आपको ज़रूरत महसूस हो, यानी कि मिक्सचर थोड़ा सा ड्राई लगे, तो आप वापस से जो है ऑयल डाल के ही ग्राइंड करेंगे, ना कि वाटर वगैरह। बिल्कुल सूखा यानी बिना वाटर की जो है इसमें इसको पकाना होता है, यानी ये कुक होता है। ये देखिए, अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा ड्राई होने के बाद इसको थोड़ा सा एक चम्मच जितना ऑयल डाल के इसको वापस से जो है एक बार ग्राइंड कर लूँगी। बिल्कुल जल्दी आसानी से बहुत ही कम टाइम में ये जो है chocolate बन जाता है। ये देखो यहाँ पे ये जो chocolate है अच्छी तरह से जो है मिक्स हो गया है। ये देखिए, ये इसका परफेक्ट फॉर्म है। अब यहाँ पे हम इसको क्या करेंगे, सेट करेंगे। आप कोई भी मोल्ड ले सकते हैं, chocolate मोल्ड है आपके पास तो ठीक है, वरना आप घर के कोई भी बर्तन में जैसे कि जो है प्लेट हो गई, कटोरी हो गई, उसमें डाल के इसको सेट कर लें। बाद में इसको पीसेस करके यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास ये chocolate मोल्ड सिलिकॉन वाला अवेलेबल है, तो मैं यहाँ पे इसमें इसको डाल के सेट करने वाली हूँ। जब हम chocolate कुक करते हैं, एक्चुअली जो है chocolate को डबल बॉयलर यानी कि आप एक बर्तन में पानी रख के जब वो बॉयल होना स्टार्ट होता है उसके ऊपर दूसरा बर्तन रख के सारे इंग्रेडिएंट्स डाल के इसको जो है कुक करते हैं, यानी कि डबल बॉयलर में। इसको क्यों कुक किया जाता है? क्योंकि इसमें जो हम बटर या फिर दूसरा जो coconut oil होता है वो थोड़ा सा जमा हुआ होता है, वो पिघलना और सारी चीज़ें जो है इक्वली अच्छी तरह से इवनली मिक्स होना, इसीलिए उसको कुक करते हैं। अगर आप इस तरह से इसको बनाएंगे तभी आपको वही फ्लेवर आएगा। थोड़ा सा जार में इसको अच्छी तरह से सिर्फ आपको ग्राइंड कर लेना है। तो ये एक चीज़ हो गई। आपको अगर ये मेथड नहीं पसंद है या फिर आपको ऑयल का फ्लेवर नहीं अच्छा लगता तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे बटर जो है अनसॉल्टेड बटर भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप जो है दूसरा coconut oil जो होता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारा जो है white chocolate सेट हो गया है मोल्ड में। नेक्स्ट यहाँ पे मैं डार्क chocolate बनाने वाली हूँ। अब इसमें डालेंगे सेम उसी जार में मैं यहाँ पे चार चम्मच शुगर डाल रही हूँ, पिसी हुई शक्कर डालेंगे और इसके बाद जो है इसमें cocoa cocoa powder डालेंगे। Cocoa cocoa powder भी चार चम्मच है। आप जो है cocoa cocoa powder थोड़ा सा अच्छी क्वालिटी का लें, यानी कि जो बिल्कुल पाउडर फॉर्म में होता है बेकर्स का या फिर दूसरे ब्रांड का, वो ले सकते हैं। Cocoa cocoa powder सिर्फ अच्छी क्वालिटी का लेना है, ये एक चीज़ का ध्यान रखें आप, वरना जो है इसका टेस्ट थोड़ा सा कच्चा आने लगेगा। तो इसलिए अच्छी क्वालिटी का cocoa cocoa powder यूज़ करें। अब इसके बाद इसमें जाएगा milk powder. Milk powder यहाँ पे मैं दो चम्मच डालने वाली हूँ। शुरुआत में हमने चार चम्मच डाला था, अब यहाँ पे इसमें दो चम्मच जाएगा। अब ये सारे ingredients की क्वांटिटी ज़्यादा है तो इसलिए जो है coconut oil भी हमको ज़्यादा लगेगा। तो यहाँ पे मैं शुरुआत में एक टीस्पून जो है coconut oil डालने वाली हूँ। इसके बाद मैं ग्राइंड करूँगी, अगर ज़रूरत महसूस हो तब भी coconut oil ही ऐड करके इसका जो है एक पेस्ट जैसे फॉर्म में इसको लेके आना है। यहाँ पे देख सकते हैं आप। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा जो है वेनिला एसेंस ऐड करने वाली हूँ। आप कोई भी फूड एसेंस ऐड कर सकते हैं, क्योंकि थोड़ा सा ऑयल जो हम पैराशूट का यूज़ करते हैं उसका फ्लेवर यानी स्मेल अलग होती है, तो इसलिए अगर आप ये ऐड कर लेंगे और इसके बाद इसको मिक्स करेंगे तो इसमें जो भी आपको एक्स्ट्रा जो ऑयल की स्मेल आती है वो बिल्कुल भी नहीं आएगी। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें और उसी मोल्ड में वहाँ पे स्पेस थी तो मैं वहाँ पे ही इस chocolate को भी सेट करने वाली हूँ। एसेंस डाल के आप इसको फिर से एक बार जार में ग्राइंड भी कर सकते हैं, फिर इस तरह से चम्मच से मिक्स कर सकते हैं। ये देखिए, ये मिक्सचर डालने के बाद अब हम इसको जो है रेफ्रिजरेट करने वाले हैं। रेफ्रिजरेट हम इसको तब तक के लिए करेंगे जब तक कि अच्छी तरह से सेट ना हो जाएगा, यानी कि इसको आधा घंटा लगेगा मोस्टली रेफ्रिजरेट होने के, यानी कि थोड़ा सा जमने के लिए, क्योंकि ऑयल है ना जल्दी ही जम जाता है। इसके बाद आप इसको स्टोर भी कर सकते हैं एक से दो वीक के लिए भी या फिर तीन वीक के लिए भी, पर आपको इसको स्टोर करना पड़ेगा फ्रिज के अंदर ही, फ्रिज के बाहर इसको स्टोर नहीं कर सकते हैं। आधे घंटे बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने इसको निकाल के रख लिया है, बिल्कुल परफेक्ट फॉर्म में है ये। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।